थोड़ा सा fermentation ऊर्जा बढ़ा देता है, जैसा भोजन यह भी है। थोड़ा खमीर आंत के बायोम को बढ़ा देगा। अगर आप इसे एक सीमा से ज़्यादा फर्मेंट करते हैं तो यह खुद का एक बायोम बना लेगा। आपके बायोम को सहारा नहीं देगा। मुझे पता है कि पश्चिमी दुनिया में इस विषय में जाना खतरनाक है। खाने के लिए यह सबसे भयानक चीज़ें हैं।
खमीर वाले खाद्य पदार्थों का व्यक्ति के बोध की क्षमता पर क्या असर होता है? क्या ये कुछ ऐसा है जिससे हमें कुछ चीज़ों में बचना चाहिए?
हाल ही में किए गए एक अध्ययन से पता चला है कि वास्तव में जो लोग कई तरह के फर्मेंटेड खाद्य पदार्थ खाते हैं, आदर्श मात्रा में फाइबर का सेवन करने वाले समूह की तुलना में खमीर वाले खाद्य पदार्थों को खाने वाले समूह में पेट का स्वास्थ्य बेहतर था और सूजन के संकेत भी कम थे। मैं सभी को सलाह दूँगा कि बड़े पैमाने पर शाकाहार खाने जितना ही महत्वपूर्ण है खमीर वाले खाद्य पदार्थों को भोजन में शामिल करना।
देखिए, कोई भी पशु आधारित fermentation, जब मैं पशु आधारित fermentation कहता हूँ तो ऐसी संस्कृतियाँ हैं जहाँ मांस को फर्मेंट किया जाता है, सड़े हुए को एकदम स्वादिष्ट माना जाता है। दुनिया के कुछ ऐसे हिस्से हैं जहाँ इसे इस तरह खाया जाता है। खाने का यह सबसे खराब तरीका है, लेकिन उन संस्कृतियों में यह स्वादिष्ट भोजन बन गया, क्योंकि ये ऐसी संस्कृतियाँ थीं जो साल के बड़े हिस्से में अत्यधिक ठंड में रहती थीं या दुनिया के बाकी हिस्सों से दूर रहती थीं। अगर उन्हें खाना खाना था तो उन्हें सड़े मांस को खाना और उसका आनंद लेना सीखना पड़ा, वरना उन दिनों में वो शायद मर चुके होते। इसी तरह मुझे पता है कि पश्चिमी दुनिया में इस विषय में जाना खतरनाक है। पनीर भी इसी तरह की चीज़ से आता है। जब सर्दियाँ आती थीं तो लोगों के पास अपनी कैलोरी को कायम रखने के लिए खाने के लिए कुछ नहीं होता था। एकमात्र तरीका पनीर था। अगर आप मुझसे पूछें तो खाने के लिए ये सारी सबसे भयानक चीज़ें हैं। अगर आप बोध के बारे में सोच रहे हैं, जब हम बोध की बात करते हैं तो इसे देखने का तरीका यह है कि जो भी भोजन आपके अनुभव में आपके शरीर को भारी और बोझिल बनाता है, आपको लगता है कि उसे पचाने में शरीर को मेहनत लग रही है, वो आपके बोध के लिए अच्छा नहीं है, क्योंकि शरीर इस तरह से बना है। अगर किसी एक गतिविधि में बहुत अधिक ऊर्जा और मेहनत लगती है तो दूसरी गतिविधियाँ नीचे आ जाएँगी। इतनी सरल सी बात है।
मान लीजिए कि आप अपने फ़ोन का इस्तेमाल बहुत सारे वीडियो चलाने के लिए कर रहे हैं। जब आप कॉल करना चाहेंगे तो कोई चार्ज नहीं बचा है, बैटरी खत्म, ये बस ऐसा ही है। आप इसे एक स्तर पर बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं तो दूसरे स्तर पर गिरावट आ जाएगी। तो पाचन प्रक्रिया को कायम रखने के लिए, जीवित रहने की प्रक्रिया होने के नाते उसे उतना ही रखना महत्वपूर्ण है जितना उसे होना चाहिए, न उससे अधिक न उससे कम। थोड़ा fermentation कई तरह से आंत के बायोम को बढ़ाता है। तो जब बात खमीर वाले भोजन की आती है तो उसे आपके नियंत्रण में होना चाहिए। उदाहरण के लिए दक्षिण भारत में खमीर वाली एक चीज जिसे रोज नाश्ते में खाया जाता है वो है इडली, डोसा। अगर आप बैंगलोर से ऊपर उत्तर में जाते हैं तो हम इसे नहीं खाएँगे, कम से कम मैं तो नहीं खाऊँगा, क्योंकि एक बात तो ये कि वहाँ इडली गोल्फ बॉल की तरह दिखती है। इसे देख, दक्षिण में इडली फूल की तरह लगती है। जैसे ही आप उत्तर की ओर जाते हैं ये गोल्फ बॉल बन जाती है। आप उसके साथ खेल सकते हैं और वो ये भी नहीं जानते कि इसे कितना फर्मेंट करना है। हमेशा इसे बहुत ज्यादा फर्मेंट किया जाता है। तो दक्षिण में वैसे वहाँ भी ये मुश्किल होता जा रहा है, वरना घर की हर महिला जानती थी, वो हमेशा इस छोटी उंगली से वो इसे इस तरह छूकर, नहीं, इसका इस्तेमाल नहीं किया जा सकता, वो आसानी से जान जाती है। या अगर आप बहुत संवेदनशील नहीं हैं तो आप इसे सूंघते हैं। अगर ये एक सीमा से ज़्यादा हो गया है तो आपको पता चल जाएगा कि ये उससे ज़्यादा फर्मेंट हो गया है जहाँ आपको इसे नहीं खाना चाहिए। तो इस तरह की खमीर वाली चीज़ें हम अपने फूल देने वाले पौधों को देते हैं, क्योंकि जब उन्हें ऐसा फर्मेंटेड घोल मिलता है तो वो बेहतर फूल देते हैं। तो जब हम देखते हैं कि ये ज़्यादा फर्मेंट हो चुका है तब हम उसे नहीं खाते। अगली चीज़ है दही, या जिसे आप योगर्ट कहते हैं। इसे सिर्फ रात भर फर्मेंट किया जाता है। ये खाने में मीठा होना चाहिए। अगर ये खट्टा हो गया है, थोड़ा खट्टापन ठीक है, अगर ये ज़्यादा खट्टा हो जाता है तो हम नहीं खाएंगे, क्योंकि अगर आप इसे एक सीमा से ज़्यादा फर्मेंट करते हैं तब यह अपना खुद का बायोम बना लेता है, आपके बायोम को सहारा नहीं देता। थोड़ा खमीर ऊर्जा बढ़ाता है मौजूदा चीज़ों में जो इसे आपके पेट या आपकी पाचन नली में भी fermentation होता है। लेकिन ये एक fermentation एक तरह का कल्चर है, ठीक है? क्या ये सही शब्द है सर? ये जीवाणुओं की वृद्धि है, ये खास संवर्धन है। तो आप इसे खास तरीके से संवर्धित करना चाहते हैं जो आपके लिए फायदेमंद हो, ना कि बस किसी भी तरह से संवर्धित करना। अगर आपको पेट में बियर फैक्ट्री जैसा महसूस होता है तब क्या मतलब? <laughs> आप बोध के बारे में बात कर रहे हैं। अगर आप बोध के बारे में बात कर रहे हैं तो आपके पेट को ऐसे संकेत भेजने चाहिए कि यह ज्यादा से ज्यादा सतर्क और पैना बने। अगर यह आपको ऐसा बनाता है तब बोध कैसे होगा? तो एक बात यह है कि कोई भी पशु उत्पाद जो फर्मेंट किया जाता है आमतौर पर बिल्कुल नहीं खाते।
अगर आपको खाना ही है तो थोड़ा सा दही, लेकिन वो भी सिर्फ़ रात भर ही जमाया जाता है, छह से आठ घंटे। अगर गर्मी है तो बस चार से पाँच घंटे। हम इस तरह बहुत सावधानी से जमाते हैं। अगर लोग गर्मियों में दोपहर एक बजे खाना चाहते हैं तो वो इसे सुबह आठ नौ बजे जमाएँगे, क्योंकि तापमान ज़्यादा है। अगर मौसम ठंडा है तो वो रात को सोने से ठीक पहले इसे जमाएँगे। अगले दिन ये तैयार हो जाएगा। और इस फर्मेंटेड खाने से आप कैसे पेश आते हैं? आजकल ये सब खत्म हो गया है और मेरी टेबल के आसपास के लोगों में मैं हमेशा इस बारे में थोड़ी समझ लाने की कोशिश करता हूँ। हमारे घरों में अगर दही जम गया है तो आप उसमें परोसने वाला चम्मच इस तरह से नहीं डाल सकते। आपको एक तरफ़ से धीरे से लेना होगा। हमेशा वो हमें बताते थे, ये जीवित है, आपको इसे आहिस्ता लेना चाहिए। बस एक तरफ़ से आप इसे लें और फिर खाएँ, क्योंकि ये जीवन है, ये जीवित है। तो आप इसमें चम्मच बस कैसे भी नहीं घुसेड़ सकते। देखिए, अमेरिका को काफ़ी कुछ करना है। मैं समझता हूँ कि ये ऐसा इसलिए बन गया है क्योंकि ये 200-250 साल का मामला है। जब वो लोग आए तो वो यहाँ जंगली भूमि पर आए थे। उन्हें जहाँ मिला वहाँ बैठकर खाते थे, जहाँ मिला वहाँ खड़े होकर खाते थे, पर आज भी वो वैसे ही खा रहे हैं जिसकी अब ज़रूरत नहीं है। उन्होंने शिक्षा, सभ्यता, समृद्धि का एक खास स्तर हासिल कर लिया है। अब आपको वही करना चाहिए जो आपके लिए सबसे अच्छा हो। मैं आपको अपना अनुभव बताता हूँ। एक दिन मैं वॉशिंगटन डीसी के बिज़नेस डिस्ट्रिक्ट में गाड़ी चला रहा हूँ, राजनीतिक हिस्से में नहीं, बिज़नेस में, जहाँ सीईओ और लॉयर और ऐसे लोग हैं। मुझे नहीं पता ये लोग क्या थे। शायद सीईओ, सारे युवा लोग, 35 साल से कम उम्र के सभी युवा, ज़ाहिर है, आईवी लीग किस्म के लोग।
Kind of people,
और उनके कपड़े और उनके पहनावे को देखकर लगता है कि वो बहुत पैसे वाले हैं। वो सब बाहर खड़े हैं। ये लगभग साढ़े बारह, पौने एक का समय है। मुझे लगता है उनके लंच का समय, और वहाँ पर कोई स्टॉल है, शायद एक, मुझे नहीं पता, एक हॉट डॉग या कुत्ते का या गाय का कोई हिस्सा, कुछ तो बिक रहा है। सभी पुरुष और महिलाएँ बहुत अच्छे कपड़े पहने हुए, वो सब वहाँ अपने हाथों में खाना पकड़े हुए खड़े हैं और इस तरह उसे काट रहे हैं, ऐसे काट रहे हैं। मैंने ये देखा और मेरी आँखों में आँसू आ गए। इन लोगों को क्या हो गया है? वो संपन्न हैं, कम से कम वो नीचे बैठकर ठीक से तो खा सकते हैं। नहीं, वो खाने को ऐसे काट रहे हैं, एक जंगली जानवर भी वैसे नहीं खाता। ये अच्छी बात नहीं है। आप कैसे खाते हैं वो उतना ही महत्वपूर्ण है जितना कि आप क्या खाते हैं, क्योंकि आप और भोजन दो अलग अलग चीजें नहीं हैं। आपका शरीर, जो खाना आप खाते हैं, जिस मिट्टी पर आप चलते हैं, जो पानी आप पीते हैं और जिस हवा में सांस लेते हैं, ये सब आपसे अलग नहीं है। यहाँ ये सब एक ही हैं। ये हमें बस एक व्यक्तिगत अनुभव दे रहा है। अगर आप इसके साथ उतने ही प्रेम से पेश आते हैं जितना आप अपने बच्चों के साथ पेश आते हैं, अगर आप इसे दिव्य के रूप में न भी देख सकें तो कम से कम अगर आप इसके साथ उतने ही प्रेम से पेश आएँ जितना आप अपने बच्चों के साथ पेश आते हैं, तो यह आपके लिए अद्भुत चीजें करेगा।